क्या आप जानते हैं ये सारी दुनिया कैसे काम करती है? Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. मैं हूं सलोनी पांडे और आज की इस मिनी जानकारी सीरीज में हम जानने वाले हैं सोशियोलॉजी क्यों पढ़ना चाहिए। देखिए, हम सभी एक समाज में रहते हैं, हम सभी एक समाज का, एक सोसाइटी का हिस्सा होते हैं। ये समाज हमारे सुख में दुख में हमारा साथ देता है, हमारे सुख दुख का साथी होता है। अब हर एक समाज में अपने अपने चैलेंजेस होते हैं, हर एक समाज अपने अपने इश्यूज के साथ में लड़ रहा होता है, फाइट कर रहा होता है। Like for example gender inequality, रंग भेद, कास्ट कन्फ्लिक्ट, क्लास कन्फ्लिक्ट, ऐसे ढेर सारी समस्याएं होती हैं एक समाज के अंदर। एक समाज में बहुत सारे सोशल इंस्टीट्यूशंस भी होते हैं, जैसे फैमिली है, मैरिज है, सोशल ग्रुप्स हैं। इनके अलावा समाज के अपने नियम कायदे कानून होते हैं, अपने बिलीफ्स होते हैं, नॉर्म्स होते हैं, वैल्यूज होते हैं। ये एक समाज सिर्फ एक जगह नहीं होता है, ये सारा वर्ल्ड, ये सारी दुनिया समाज से ही चल रही होती है। और सोशियोलॉजी में इस समाज को हम स्टडी करते हैं। Sociology means study of society as a whole. ये सारा समाज, जिस समाज में हम रह रहे हैं, इस समाज को समझते हैं हम सोशियोलॉजी के अंदर। एक मीम आप सभी ने देखा होगा कि किसी दिन स्कूल के टीचर मिलेंगे तो उनसे पूछेंगे कि ये जो sine, cos, lambda, theta, gamma, theta, ये सब हमको पढ़ाया है, इसको रियल लाइफ में कहाँ यूज करें। ये दिक्कत आपको सोशियोलॉजी के साथ में बिल्कुल नहीं आने वाली है, क्योंकि सोशियोलॉजी सिर्फ एक सब्जेक्ट नहीं है। सोशियोलॉजी एक ऐसा डिसिप्लिन है जो आपको आपके समाज से जोड़ता है। इन ऑल मैं कहूं तो sociology explores society. As a sociologist आप समाज की समस्याओं को, समाज के बिलीफ्स को, नियम कायदे कानून को क्वेश्चन कर सकते हैं। और वो क्वेश्चन करने का हक आपके पास तब होता है जब आप खुद समाज की रियलिटी को समझते हैं, जब आप खुद उस समाज में जीते हैं, उस समाज को समझते हैं, तब आप उस पर सवाल खड़े कर सकते हैं, उसके नियम कायदे कानून को बदलने की पहल आप कर सकते हैं। एक समाज में आप बदलाव ला सकते हैं। अब मतलब की दुनिया है, थोड़ी सी मतलब की भी बात कर लेते हैं। तो सोशियोलॉजी अगर आप पढ़ते हैं तो आपके सामने कौन कौन से करियर ऑप्शंस अवेलेबल हैं, कितनी जॉब अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल हैं, ये बात कर लेते हैं। सोशियोलॉजी में अगर आप क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में एज अ सब्जेक्ट चूज करते हैं आर्ट्स के अंदर, तो आप सोशियोलॉजी के बेसिक्स को स्टडी करते हैं। इसके बाद में, स्कूल के बाद में आप अपने कॉलेज में ग्रेजुएशन लेवल पर सोशियोलॉजी आर्ट्स स्ट्रीम में पढ़ सकते हैं, यानी कि आप बैचलर ऑफ आर्ट्स कर सकते हैं, उसमें आप सोशियोलॉजी अपना सब्जेक्ट ऑप्ट कर सकते हैं और आप सोशियोलॉजी बाकी सब्जेक्ट्स के साथ में भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि सोशियोलॉजी एक कॉम्बिनेशन होता है डिफरेंट सब्जेक्ट्स का। इसमें हिस्ट्री भी है, इकोनॉमिक्स भी है, पॉलिटिकल साइंस भी है, यानी कि अगर आप सोशियोलॉजी पढ़ते हैं तो बाकी सब्जेक्ट्स की अंडरस्टैंडिंग तो आपको ऑलरेडी होने ही वाली है।
इसके अलावा आप मास्टर्स कर सकते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन कर सकते हैं सोशियोलॉजी में। अब इतना सब पढ़ लिखने के बाद में आखिरकार करना क्या है, तो देखिए कौन कौन से प्रोफेशंस आपके पास में अवेलेबल होते हैं, कौन कौन सी जॉब अपॉर्चुनिटीज आपको सोशियोलॉजी प्रोवाइड करवाता है। आप टीचिंग प्रोफेशन में जा सकते हैं, आप सोशल वर्कर बन सकते हैं, आप समाज के लिए कार्यकर्ता बन सकते हैं, सामाजिक काम कर सकते हैं, आप एन जी ओ रन कर सकते हैं या किसी एन जी ओ से जुड़ के समाज के लिए काम कर सकते हैं। जैसे अभी आपने कोरोना के टाइम्स में देखा होगा कि कैसे सामाजिक कार्यकर्ता समाज के कल्याण के लिए, वेलफेयर ऑफ ह्यूमैनिटी के लिए आगे आते हैं। इसके अलावा आप लॉयर के प्रोफेशन में जा सकते हैं, आप एक लॉयर बन सकते हैं। एंड the most important, आप पब्लिक पॉलिसी एनालिस्ट बन सकते हैं। आज के टाइम में highly paid and highly demanded job है पब्लिक पॉलिसी एनालिस्ट की, मार्केट रिसर्च एनालिस्ट की, इवन बड़ी बड़ी कंपनीज, बड़े बड़े बिजनेस, यहाँ तक कि गवर्नमेंट की agencies, W H O, UNESCO, UNICEF, बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस पब्लिक पॉलिसी एनालिस्ट को हायर करती हैं। यहाँ पर आपका काम क्या होता है, क्योंकि आप एक सोशोलॉजिस्ट हैं, आप समाज को समझते हैं, इसीलिए आप समाज के अकॉर्डिंग काम कर सकते हैं। समाज को समझ के आप पॉलिसीज फॉर्मुलेट करने में हेल्प कर सकते हैं, आप मार्केट की नीड्स को समझ सकते हैं। And the very very important U P S C. U P S C में सोशोलॉजी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। यू पी एस सी में most of the aspirants, if I am right, sixty to seventy percent aspirant sociology को अपना ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज करते हैं, क्योंकि ये बहुत ही स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है। इसमें आपको रट्टाफिकेशन करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप फैक्ट्स को समझ के, बेसिक्स को जान के एक बहुत अच्छा आंसर प्रेजेंट कर सकते हैं। प्लस आपके सोशल इश्यूज में, आपके मेंस के एसे राइटिंग में सोशोलॉजी आपको बहुत हेल्प करने वाला है। यानी कि एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट। पढ़िए, समझिए सोशोलॉजी को, and I wish you a very all the best for your future. Thank you very much.